सो वेलकम गाइस, अगर आप भी Instagram Pro का इस्तेमाल करते हैं गाइस तो आज की इस वीडियो में आपको Instagram Pro की new update सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं। 2023 में Instagram Pro को भी अपडेट किया गया है, इसमें भी बहुत सारी चेंजिंग की गई है। आपको कौन सा फीचर कहां पर देखने को मिलेगा, कैसे आप उसकी सेटिंग कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको A to Z feature setting के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखना गाइस, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल में। गाइस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं सामने यहाँ पर मैंने Instagram Pro को ओपन करके रखा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Instagram Pro में सबसे टॉप पर यहाँ पर डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं सिस्टम थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है। उसके बाद जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ तो डार्क थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है। उसके बाद मैं दोबारा से इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो लाइट थीम यहाँ पर अप्लाई हो चुकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Instagram Pro काफ़ी चेंज हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी रील वीडियो हो या फोटो हो तो यहाँ आपको यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आप किसी की भी फ़ोटो वीडियोस को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं ईजिली तरीके से, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर मैं अपनी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करता हूँ। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद सबसे टॉप पर थ्री डॉट है, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पर Instagram Pro सेटिंग, उसके बाद है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, ठीक है। आप गाइज यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Instagram Pro की जो मेन सेटिंग थी वो सेम है जो आपको पहले देखने को मिलती थी। अभी यहाँ पर देख सकते हैं Instagram Pro के ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर Instagram Pro की सेटिंग्स ओपन हो जाती है, ठीक है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेम फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, पर यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Instagram Pro अपडेट है, उसमें आपको थोड़ी सेटिंग में चेंजिंग हो सकती है। वो कौन सी सेटिंग है आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी, यहाँ पर हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर हम फिर से थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पर यहाँ पर अकाउंट सेंटर का एक ऑप्शन है। सिंपल आप जैसी कि इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आपकी प्रोफाइल सबसे टॉप पर आ जाती है, आपके कितने अकाउंट्स है यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पर अकाउंट का एक ऑप्शन दिया गया है, पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आप पासवर्ड सिक्योरिटी के ऊपर क्लिक करते हैं गाइस तो यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है where are you log in, ठीक है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका अकाउंट कहाँ कहाँ पर लॉग इन है, किसके मोबाइल में लॉग इन है, यहाँ पर सब कुछ शो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप सब कुछ यहाँ से चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपका जो ब्राउज़र है वो सेफ है या नहीं है वो सभी कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइस नीचे यहाँ पर ऑप्शन है योर इन्फॉर्मेशन एंड परमिशन का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। यहाँ से हम बैक आ जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। अगर आप नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जो भी नोटिफिकेशन को इनेबल करना चाहते हैं तो सबसे टॉप पर है पुश आल। तो यहाँ अगर आप इसको यहाँ पर इनेबल कर देते हैं तो ये टोटली जितने भी यहाँ पर आपको ये फीचर होते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर post, story, comment, following and followers, message, calls, live and reels, ठीक है, तो इन सभी के आप नोटिफिकेशन को इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर है टाइम स्पेंड, ठीक है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप इंस्टाग्राम के ऊपर कितना टाइम व्यतीत कर रहे हैं, कितना टाइम आप इंस्टाग्राम को दे रहे हैं, कितना टाइम आप इंस्टाग्राम को यूज़ कर रहे हैं, वो टाइम यहाँ पर शो हो जाता है, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पर हम बैक आते हैं, फेवरेट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, म्यूट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हाइड लाइक ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आप अपनी पोस्ट के लाइक को हाइड करना चाहते हैं तो आप इस सेटिंग को यहाँ पर इनेबल कर दीजिए। अगर आप कोई भी पोस्ट को अपने इंस्टाग्राम के ऊपर अपलोड करते हैं तो आपके जो पोस्ट के ऊपर लाइक होंगे वो हाइड हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट प्राइवेसी का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। अकाउंट प्राइवेसी के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने अकाउंट को प्राइवेट में कर सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर इसे इनेबल करना होगा, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है ब्लॉकेड का, ठीक है। आपने जिस जिसको भी इंस्टाग्राम पर ब्लॉक किया है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से अनब्लॉक भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर है हाइड स्टोरी एंड लाइव, ठीक है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो अगर आप अपनी स्टोरी एंड लाइव को हाइड करना चाहते हैं, ठीक है, फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम के ऊपर मैंने ना ही स्टोरी अपलोड की है और ना ही मैं इंस्टाग्राम पर लाइव आया हूँ, इसीलिए यहाँ पर जीरो दिखा रहा है, ठीक है। अगर आप लाइव आते हैं या इंस्टाग्राम पर स्टोरी डालते हैं, अगर आप उसको हाइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से सिंपली हाइड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज नीचे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाता है मैसेज एंड स्टोरेज रिप्लाई, ठीक है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पर आ जाता है मैसेज रिक्वेस्ट स्टोरी रिप्लाई, ठीक है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं स्टोरी रिप्लाई के ऊपर तो गाइज अगर कोई भी आपको स्टोरी पे मैसेज सेंड करता है तो यहाँ से आप उस रिप्लाई को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे वो अगर आपका कोई फ्रेंड आपको मैसेज करता है तो उसको यहाँ से रिप्लाई अपने आप हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पर है शो एक्टिविटी स्टेटस, यहाँ से आप अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने ऑनलाइन स्टेटस को इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद गाइज यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है टैग एंड मेंशन। कोई भी फ्रेंड अगर आपको कोई भी पोस्ट को टैग करता है, मेंशन करता है, वो यहाँ पर शो हो जाए। कमेंट्स का भी यहाँ पर फीचर आपको देखने को मिलता है गाइज। जैसे आप कमेंट्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से कमेंट्स को आपने ब्लॉक किया है, वो सब कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद शेयरिंग एंड रिमैक्स का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पर नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप सामने एक सेटिंग और दी गई है जिसका नाम है हाइड वर्ड्स, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कमेंट्स को हाइड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कहीं भी कोई भी पर्सन comment करता है तो आप उन सभी कमेंट्स को यहाँ पर हाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हाइड वर्ड्स का भी यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर गाइज आपके सामने एक ऑप्शन दिया गया है आर्चिव्ड एंड डाउनलोडिंग का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है।
अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो जैसे आप इंस्टाग्राम पर किसी की स्टोरी को या लाइव को डाउनलोड करना चाहते हैं, ठीक है, सेव ओरिजिनल इमेज फ़ोटो, तो आप यहाँ से वो सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर एसेसिबिलिटी का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर एक कैप्शन का ऑप्शन है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर लैंग्वेज आ जाती है, ठीक है। यहाँ से आप इंस्टाग्राम की लैंग्वेज को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक एसेसिबिलिटी में आपको ये फीचर देखने को मिलता है। लैंग्वेजेस का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। Data use and media quality का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है। उसके बाद अगर आप इंस्टाग्राम पर चाहते हैं कि आपका डाटा कम ख़त्म हो तो यहाँ पर आप डाटा सर्वर को भी इनेबल कर सकते हैं। यहाँ से क्या होगा, अगर आप अपने इंस्टाग्राम की रील्स की वीडियो को देखते हैं तो वहाँ पर आपका डेटा कम ख़त्म होगा, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पर नीचे आपके सामने एक ऑप्शन है वेबसाइट परमिशन। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो अगर आपकी कोई वेबसाइट है उसको भी आप अपने इंस्टाग्राम के साथ लिंक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइस नीचे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन दिया गया है अकाउंट टाइप एंड टूल्स का, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो सबसे टॉप पर है switch to personal account, switch to professional account, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप अपने अकाउंट को पर्सनल कर सकते हैं, प्रोफेशनल में भी रख सकते हैं, ठीक है। ये गाइस कुछ new update settings है जो मैंने आपको बता दी है। उसके बाद गाइस ऑर्डर एंड पेमेंट्स का ऑप्शन है, पर ये उनके लिए है जो इंस्टाग्राम पर क्रिएटर है, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स है गाइस इंस्टाग्राम की new update सेटिंग में, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। आशा करता हूँ गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए गए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे comment बॉक्स में जाकर आप comment कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।